Hello दोस्तों, नमस्कार। SMKT channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। I hope, आशा करता हूं आप लोगों ने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा जहां पे मैंने आप लोगों को बताया कि मंदी में अगर आप कोई स्टॉक खरीदते हो या फिर मंदी में अगर आप पोर्टफोलियो क्रिएट करते हो तो उसका फ़ायदा आपको लॉन्ग टर्म में जब मार्केट अच्छे खासे रैली में आ जाती है, ऑल टाइम हाई पे आ जाता है, तब आप लोगों को उसका प्रॉफिट कैसा होता है, कैसे फ़ायदा होता है। बट उसी से रिलेटेड मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों के नेक्स्ट क्वेश्चन आएंगे, सर फिलहाल तो मार्केट हाई पे चल रहा है तो कोई ऐसे स्टॉक है जो कि फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है एंड वो खरीदने के लायक है, तो ऐसे स्टॉक मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं दोस्तों। तो ये स्टॉक आप लोगों ने देखने चाहिए। एंड वापस शुरुआत में ही बताना चाहता हूं कि आप लोगों ने इन स्टॉक से रिलेटेड स्टडी करनी चाहिए कोई भी स्टॉक में एंटर करने से पहले। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले हम लोगों ने जैसे आप लोगों को कहा कि मार्केट की अगर बात करें तो सेंसेक्स के साथ ही हम लोग शुरुआत करेंगे। आप देख सकते हो सेंसेक्स ऑलमोस्ट 41,500 के ऊपर इसने क्लोजिंग दी है, 41,550 के ऊपर क्लोजिंग दी है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। आज भी 206 पॉइंट्स हम लोगों को सेंसेक्स में जंप दिखाई दे रही है। उसी के साथ साथ निफ्टी की भी बात करें सो आज का निफ्टी का भी परफॉर्मेंस बहुत ही ज़बरदस्त है। यहाँ पे भी ऑल टाइम का रिकॉर्ड तोड़ते हुए देखने को मिला। एंड यहाँ पे भी अगर आप क्लोजिंग देखते हो सो 12,200 के ऊपर यहाँ पे निफ्टी ने क्लोजिंग दी है। फर्स्ट टाइम यहाँ पे निफ्टी ने 12,200 का लेवल टच किया एंड उसके ऊपर क्लोजिंग भी दी, जो कि ये संकेत दे रहे कि ये और भी मार्केट में रैली आ सकती है। बट जैसे कि मैंने कहा कि मार्केट में जब ये रैली आती है निफ्टी 50 में कुछ ऐसे स्टॉक भी है जो कि फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है बट यहाँ पे रैली में पार्टिसिपेट नहीं कर रही या फिर मार्केट इतना अच्छा खासा जा रहा है उतने पॉजिटिव रिटर्न नहीं दे रहे। तो ऐसे ही कुछ गिने चुने स्टॉक है जो कि बहुत ही अच्छे है एंड मैं चाहता हूँ आप लोग इस स्टॉक में अगर निचले लेवल में एंटर कर लेते तो आप लोगों को लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। सो चलिए दोस्तों, सबसे पहले शुरुआत ही कर लेते फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग स्टॉक की बात करें तो हिंदुस्तान यूनिलीवर। दोस्तों कल भी मैंने वीडियो बनाया था कि इस स्टॉक में जोरदार गिरावट आ सकती है। आज भी आप लोगों ने देखा गिरावट आ रही है और भी गिरावट आ सकती है। रीजन बहुत ही सिमिलर है, कल का वीडियो आप मेरा देख सकते हो जहां पे मैंने रीजन भी बताया कि 6% तक के स्टेक इनके सोल्ड किए जा सकते हैं जीएस के द्वारा एंड इसी के कारण यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं HUL में हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है। रीजन बहुत ही सिंपल है कि यहाँ पे कोई इंटरनल इश्यूज नहीं है। तो यही बताना चाहता हूँ, ये खरीदारी का मौका बन रहा है। जैसे मैंने अभी अभी वीडियो बनाया था वहां पे बताया था कि मंदी में अगर आप नीचे लेवल पे स्टॉक खरीदते हो तो आपको कैसे फायदा हो जाता है। सो हिंदुस्तान यूनिलीवर भी अभी आप लोगों को देखने को मिल रहा है कि बहुत ही अच्छा खासा निचले लेवल पे आ रहा है, आप चाहो तो यहाँ से शुरुआत कर सकते हो। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सडनली रेज होगा, सर अगर ये और नीचे गए तो 1900 का मेजर लेवल तोड़ दिया, 1880 का मेजर लेवल तोड़ दिया तो और नीचे आएगा। जितना नीचे जाए आप उसमें अपने हिसाब से एक्यूमुलेशन करते चले जाओ दोस्तों, क्योंकि ये हम लोग कह नहीं सकते कि यहाँ से कब बाउंस बैक आ जाएगा, क्योंकि एक बार वापस बाउंस बैक आ गया तो ये स्टॉक 2000 तोड़ के निकल गया, सो डेफिनेटली वापस ये उसके नीचे आना बहुत ही डिफिकल्ट हो चला जाएगा। सो ये अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी आपके सामने क्रिएट हो रही है, तो ये पैनिक होने की जरूरत नहीं है। पिछले वीडियो में मैंने यही बताया था, जब सब लोग भागने की बात कर रहे हैं, सबकी भाषा देखिए, लिखने की भाषा कैसे, सर क्या HUL से एग्जिट हो जाऊं?
क्या दूसरे शेयर में शिफ्ट करूं। जब ऐसी भाषा अगर आप यूज़ करते हो तो समझ जाना वहाँ पे एक्सपर्ट लोग एंटर करने वाले हैं। एंड जब बहुत ही हाई लेवल पे कोई स्टॉक जाता है तब हमारे रिटेल निवेशक वहाँ पे एंटर करने की बात करते हैं। सो हिंदुस्तान यूनिलीवर अगर आपके पोर्टफोलियो में ऑलरेडी है तो पैनिक की कोई बात नहीं है, आपने अच्छा खासा फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर को यहाँ पे चुना हुआ है। सो यही स्टॉक अगर आप देखते हो 5 दिन का चार्ट पैटर्न गिरते हुए, एक महीने का चार्ट पैटर्न भी गिरते हुए, बट मैं हमेशा कहता हूँ ये शॉर्ट टर्म की बातें हुई, अगर आपको लॉन्ग टर्म की बातें करनी तो ये वाले इंडिकेटर आप चेक करोगे तो आपको समझ में आएगा। लॉन्ग टर्म आप देख सकते हो प्रॉफिटेबल है। 5 साल पहले देखोगे तो बहुत ही ज़बरदस्त चार्ट है एंड ऑल टाइम का भी चार्ट पैटर्न आप देख सकते हो जहाँ पे बता रहा है कि अप ट्रेंड वाला स्टॉक है। सो कोई भी डरने की बात नहीं है दोस्तों, आप लोगों ने ऐसे स्टॉक को ज़रूर होल्ड करना चाहिए। अगर बात करें एनएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका 52 वीक लो एंड हाई। अगर लो की बात करें तो 1650 का इसने लो बनाया था एंड हाई अगर हम लोग देखते हैं तो लगभग 2200 के करीब चलने वाला स्टॉक अभी हम लोग को 1900 के आसपास देखने को मिल रहा है। सो इतनी मस्त यहाँ पे अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो रही है। एंड वापस बता रहा हूँ, गिरावट के पीछे की वजह कोई इंटरनल इशू नहीं है, नॉर्मल मामूली इशू है। इसके वजह से क्या HUL खत्म नहीं होने वाली है, इतनी बड़ी FMCG वाली कंपनी है। तो यही हम लोगों को अपॉर्चुनिटी ग्रैब करनी है। एंड यहाँ पे आज के दिन का परफॉर्मेंस देख लेते हैं। ये देखिए 55% से ज़्यादा लोग इस शेयर में एंटर करके यहाँ पे आज इन्होंने पोर्टफोलियो में यहाँ पे ऐड कर दिए है। कंपनी इंफॉर्मेशन में देख लेते हैं फटाफट यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं कंपनी के रिजल्ट्स बहुत ही गजब के रिजल्ट है। Q1 के रिजल्ट Q2 के साथ कंपेयर करो तो आप देख सकते हैं Q2 के रिजल्ट Q1 से भी अच्छे हैं। ऐसा भी नहीं कंपनी कंसिस्टेंटली डिविडेंड देती है, शेयर होल्डिंग पैटर्न भी बहुत ही मजबूत है। उसी के साथ साथ अगर प्लेजिंग की भी बात करें तो हम लोग देख सकते हैं 67% में से कोई भी शेयर यहाँ पे गिरवी नहीं रखा हुआ है। सो ओवरऑल कंपनी इतनी फंडामेंटल स्ट्रांग है। एंड कल भी मैंने कहा था कि डरने की जरूरत नहीं, जो भी लेवल अगर आपको मिलता है एंटर कर लेना, बहुत ही फंडामेंटल स्ट्रांग शेयर है। सो मार्केट तो हाई जा रहा है बट ये शेयर नीचे जा रहा है, तो उसकी अपॉर्चुनिटी आप लोगों ने यहाँ पे जरूर उठानी चाहिए। तो उसके बाद जो नेक्स्ट शेयर है दोस्तों वो भी FMCG sector से जुड़ा हुआ है जिसका नाम है मैरिको। मैरिको ये मेरे पर्सनल पोर्टफोलियो में भी है, HUL भी मेरे पर्सनल पोर्टफोलियो में भी है। आप देख सकते हो जितना नीचे जाएगा मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये स्ट्रॉन्ग फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है। आप देख सकते हो वापस यहाँ पे 5 दिन का चार्ट पैटर्न आप लोगों को एक बार नीचे जाते हुए देखने को मिल सकता है, या फिर एक महीने का भी चार्ट पैटर्न। ये अगर आप शॉर्ट टर्म वाले चार्ट पैटर्न चेक करोगे तो वहाँ पे हम लोगों को गिरावट देखने को मिल सकती है। एक महीने का चार्ट पैटर्न देख सकते हो आप, बट जैसे ही अगर आप लॉन्ग टर्म के चार्ट पैटर्न देखोगे 5 साल का, 1 साल का या फिर उससे ज़्यादा लंबे टाइम का, तो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ये चार्ट पैटर्न कैसे अप ट्रेंड में बना हुआ है। तो फिलहाल हम लोग 5 साल का चार्ट पैटर्न देख लेते हैं, जो कि आप देख सकते हो बहुत ही शानदार 5 साल का चार्ट पैटर्न है। 5 साल पहले यही स्टॉक हम लोगों को 150 के करीब देखने को मिलता था। ऑल टाइम का चार्ट पैटर्न भी देख लेते हैं। तो ये बात क्या जताती है दोस्तों, जितना अगर आप अपना नजरिया लंबा रखते हो उतना ये शेयर आपको प्रॉफिट देके चला जाएगा। अगर आप शॉर्ट टर्म के नजरिए से देखोगे तो आप लोगों को स्टॉक मार्केट में बहुत ही रेयर अपॉर्चुनिटी होती है। तो इसीलिए कह रहा हूँ कि जिनके भी पोर्टफोलियो में मैरिको जैसा शेयर है उन लोगों ने कोई भी पैनिक करने की जरूरत नहीं है। NSE के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी चले जाएंगे तो यहाँ पे जूम करके आज के दिन का परफॉर्मेंस देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं लगभग 50% से ज़्यादा लोगों ने ये शेयर को खरीद के अपने पोर्टफोलियो में रख दिया है।
कंपनी इंफॉर्मेशन की बात देख ले तो आप देख सकते हैं क्वार्टरली रिजल्ट भी बहुत ही अच्छे है, कंपेयर करके आप भी देख सकते हैं। एंड 2019 की बात करें तो कंपनी ने यहाँ पे 2 बार डिविडेंड ऑलरेडी दे दिया है। सो कंपनी ओवरऑल बहुत ही अच्छी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अगर हम लोग देखते हैं बहुत ही अच्छा है, 59% से ज़्यादा शेयर है। प्रमोटर्स ने कितने गिरवी रखे वो भी हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि 0% है। सो ओवरऑल मैरिको हो, हिंदुस्तान यूनिलीवर है, दोनों FMCG sector के बहुत ही तगड़े शेयर्स है। एंड ये गिरावट में अगर आप इन्हें खरीद लेते हो एंड अगर उनमें और भी गिरावट होती है इनमें इंटर कर लेते हो एंड लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ देते हो तो ये बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न आप लोगों को जरूर फ्यूचर में बना के देंगे। सो ये दो स्टॉक के बाद जो नेक्स्ट स्टॉक यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया है वो है PGHL। PGHL से रिलेटेड बहुत सारे लोग पैनिक हो रहे हैं। मैंने इससे पहले भी वीडियो बनाए थे एंड वहाँ पे मैंने क्लियर डिस्क्लेमर दिया था, ये स्टॉक में सिर्फ वही लोग रहना चाहिए जिनमें जिगर होता है, मतलब बहुत ही वॉलेटिलिटी आप सभी लोगों को पता है stock market में होती है, तो ये स्टॉक उसी में आता है जहाँ पे हम लोग को बहुत ही उतार चढ़ाव देखने को मिलता है। अगर ये स्टॉक दौड़ता है तो इतना तेज दौड़ेगा एंड अगर गिरता है तो इतना तेज गिरेगा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो यही कहना चाहूँगा, स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है दोस्तों। वापस यही कहना चाहूँगा, 5 दिन का चार्ट पैटर्न, 1 महीने का चार्ट पैटर्न आप लोगों को दिखा सकते हैं शॉर्ट टर्म का परफॉर्मेंस, बट जैसे लॉन्ग टर्म अगर आप देखोगे चार्ट पैटर्न तो आप देख सकते हो 5 साल का चार्ट पैटर्न देख लेना, 800 पे मिलने वाला शेयर था, अभी जो 3 से 4 हज़ार हो चुका है। ऑल टाइम का चार्ट पैटर्न देख लेना, आप देख सकते हैं यहाँ पे आप लोगों को कोई गिरावट नहीं दिखेगी। तो ये गिरावट दिखती क्यों है? क्योंकि आप हाई लेवल पे खरीदते हो। अभी अभी मैंने वीडियो बनाया ना, वही तो प्रॉब्लम है आपकी, जब स्टॉक अच्छा खासा चलता है तब आप एंटर करते हो एंड अगर किसी ने निचले लेवल पे भी खरीदा है तो उनको यही कहना चाहूंगा, आप लोगों ने इस स्टॉक को होल्ड ही रखना चाहिए। सिर्फ यही है कि अगर यहाँ पे वॉलेटिलिटी ज़्यादा होती है, वॉलेटिलिटी मतलब जो उतार चढ़ाव रहता है स्टॉक का वो कुछ ज़्यादा ही हद का होता है, तो यही कहना चाहूँगा उससे आप लोगों ने डरना नहीं चाहिए, लॉन्ग टर्म के लिए इसको होल्ड रखना चाहिए। सो PGHL की अगर हम लोग NSE के ऑफिशियल वेबसाइट की भी अगर डिटेलिंग की बात करें तो आप देख सकते हो इतनी गिरावट के बाद भी यहाँ पे लगभग 49 से 50% लोगों ने ये शेयर को खरीद के अपने पोर्टफोलियो में रख दिया है। तो यही कहना चाहूँगा दोस्तों कि ये स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में तो इसमें बने रहे, बट ये बात हमेशा आप लोगों को याद रहनी चाहिए कि इसमें वॉलेटिलिटी कुछ ज़्यादा ही होती है। ये स्टॉक मेरे भी पोर्टफोलियो में, मैं भी इसमें कायम हूँ एंड मैं इसमें लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड रखने वाला हूँ। सो PGHL के बाद जो नेक्स्ट शेयर यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया है वो है मदरसन सुमी। आप सभी लोगों को पता है ऑटो सेक्टर बहुत दिक्कतों के साथ जा चुकी है एंड मुझे ऐसा लगता है कि कोई शेयर अगर सबसे पहले रिकवरी दिखाएगा तो वो है मदरसन सुमी। ये स्टॉक ऑलरेडी रिकवरी दिखा के हो चुका है। ये स्टॉक तो मैंने 107 के लेवल पर आप लोगों को कहा था कि इसमें एंटर कर लेना, वो वाला वीडियो देखना है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हो, क्योंकि तभी ये स्टॉक ने बहुत ही अच्छा खासा सपोर्ट बना लिया था। एंड फिलहाल अभी आप यहाँ पे देख सकते हो 146 तक ये शेयर आ चुका है, 150 के करीब आ चुका है। इंटरनल कोई प्रॉब्लम नहीं ऑटो सेक्टर से रिलेटेड। अगर हम लोग सारी कंपनी चेकआउट करें, NSE के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी इसका अगर हम लोग परफॉर्मेंस देख ले तो आज के दिन का परफॉर्मेंस आप देख सकते हो लगभग 26% लोगों ने इस शेयर को खरीद के रखा है। अगर कंपनी इंफॉर्मेशन की बात करें तो आप देख सकते हैं कंपनी के पहले रिजल्ट नेगेटिव आते थे, अभी कंपेयर करके आप देख सकते हो पॉजिटिव आना शुरू हो चुके हैं, रिजल्ट बढ़ना भी शुरू हो चुके हैं। तो ओवरऑल कंपनी बहुत बढ़िया, प्रमोटर्स होल्डिंग बहुत बढ़िया है, यहाँ पे प्लेजिंग से रिलेटेड भी इतनी कोई दिक्कतें नहीं है। तो कंपनी बहुत ही अच्छी है जो कि हम लोगों को अभी भी सस्ते दाम पे मिल रही है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर इसका आप 5 साल का चार्ट पैटर्न देखें तो ये स्टॉक लगभग आप यहाँ पे काउंट करके देख सकते हो 250 के ऊपर चलने वाला शेयर अभी नीचे आ चुका है एंड रीजन बहुत ही सेम है, एक्सटर्नल रीजन यहाँ पे थे जिसके वजह से ये स्टॉक में हम लोगों को गिरावट देखने को मिली है। सो ऑटो सेक्टर का कोई भी शेयर अगर आपके पोर्टफोलियो में रहेगा तो यही कहना चाहता हूँ, जिन लोगों ने भी इसको मंदी में खरीदा है, निचले लेवल पे खरीदा है, उन लोगों को लॉन्ग टर्म में इसका ज़बरदस्त प्रॉफिट जरूर होने वाला है। सो मदरसन सुमी ये भी बहुत ही बढ़िया शेयर है जो कि हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। उसी के साथ साथ जो नेक्स्ट शेयर है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये भी हाईली वॉलेटाइल शेयर है, सिमिलर काइंड ऑफ ना PGHL, जिसका नाम है आरती इंडस्ट्री। ये इसका भी अगर आप चार्ट पैटर्न देखोगे 5 दिन का या फिर 1 महीने का चार्ट पैटर्न तो आप लोगों को गिरते हुए ही दिखेगा, बट 1 साल का चार्ट पैटर्न देखना, 5 साल का चार्ट पैटर्न देखना और या फिर ऑल टाइम का चार्ट पैटर्न देखना, तो यही चीज़ें ये जताती कि अगर आप इसको लॉन्ग टर्म होल्ड करोगे, ये बार बार मैं कंटिन्यूसली रिपीट कर रहा हूँ कि लॉन्ग टर्म होल्ड करना, लॉन्ग टर्म होल्ड करना, क्योंकि लॉन्ग टर्म में ही पैसा बनता है। अगर आप शॉर्ट टर्म में जाओगे तो आप लोगों का पैसा नहीं बनेगा, बार बार आप लोगों को एग्जिट लेके लॉस ही बुक करना पड़ेगा। सो आरती इंडस्ट्री भी हाईली वॉलेटाइल स्टॉक है। सो इधर भी जिन लोगों को रिस्क लेना ज़्यादा पसंद है उनके लिए ये स्टॉक बना हुआ है। इतनी गिरावट के बाद भी आप देख सकते हो 50% से भी ज़्यादा लोग इस शेयर में एंटर करके यहाँ पे बने हुए। कंपनी बहुत ही अच्छी है, कंपनी के रिजल्ट भी बहुत ही अच्छे हैं, आप कंपेयर करके देख सकते हो किसी भी क्वार्टर से रिलेटेड। अभी अभी हाल ही इस कंपनी में बोनस भी हुआ था। सो कंपनी ओवरऑल अच्छी है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है। अगर शेयर में गिरावट आती है इसका मतलब ये नहीं कि शेयर खराब हो गया। सारे शेयर अभी इसके पहले ही मैंने वीडियो बनाए थे, सारे शेयर नीचे आ चुके थे एंड आज आप उसके लेवल देख सकते हो कि कहाँ पे वो स्टैंड करते हैं। तो यही कहना चाहता हूँ कि ऐसे गिरावट के समय में ही आप लोगों ने एंटर करना है एंड लॉन्ग टर्म के लिए इसको होल्ड करके छोड़ देना है, तो अच्छा खासा रिटर्न आप लोगों को मिल जाएगा। तो उसके के बाद और एक शेयर यहाँ पे मैंने आपके सामने ओपन किया जो कि फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, निफ्टी 50 में आता है। राकेश झुनझुनवाला जी के 7,500 करोड़ इस स्टॉक में लगे हुए, जिसका नाम है टाइटन इंडस्ट्री। हालांकि ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि 7,500 है राकेश झुनझुनवाला जी के इसलिए इस शेयर में बनो, बट शेयर बहुत ही अच्छा है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है एंड अभी भी अगर हम लोग देखते हैं तो ये 1150 के आसपास मिल रहा है, जो कि 1300-1400 के आसपास चल रहा था। तो उसके बाद अच्छा खासा ये करेक्ट हो चुका है। तो यही कहना चाहूँगा इसका भी स्टोरी सेम है, 5 दिन का चार्ट पैटर्न, 1 महीने का चार्ट पैटर्न तो हम लोगों को गिरते ही दिखेगा क्योंकि ये शॉर्ट टर्म वाली बातें हो गई। जैसे 1 साल का चार्ट पैटर्न आता है, 5 साल की चार्ट पैटर्न की बात आती है, आप ही देख लेना कितना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है, जहाँ पे ये स्टॉक 5 साल पहले 350 के आसपास देखने को मिलता था। एंड ऑल टाइम का चार्ट पैटर्न भी अगर आप देख लोगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि इसमें क्या ज़बरदस्त रैली बनी हुई है। सो अभी आप देख सकते हैं ये 5 ऑल टाइम का चार्ट ओपन हो चुका है। सो बहुत ही गजब के रैली है। तो उसी के साथ साथ NSE के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी इसका डेटा अगर हम लोग देखते हैं तो आज के दिन का परफॉर्मेंस यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग 32% लोगों ने इस शेयर को खरीद के अपने पोर्टफोलियो में रख दिया है। रिजल्ट भी इस कंपनी के बहुत ही शानदार है एंड मेंटेनेबल रहते हैं। सो ओवरऑल दोस्तों अगर हम लोग सारे स्टॉक की अगर बात करें, ये सारे stock market all time high होने के बावजूद हम लोगों को यहाँ पे नीचे देखने को मिल रहे हैं, करेक्ट होते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो यही कहना चाहूँगा अगर ये स्टॉक में अगर आप एंटर कर लेते हो एंड लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप इसको छोड़ देते हो तो डेफिनेटली आप लोगों को अच्छा खासा प्रॉफिट जरूर होगा। वापस मैं आप लोगों को 2-3 डिस्क्लेमर देना चाहूँगा। लॉन्ग टर्म मतलब दोस्तों 6-7 महीना नहीं होता है, आपको कम से कम 2 से 3 साल, कम से कम मैं बात कर रहा हूँ। एंड अगर कुछ कुछ लोग बोलते हैं सर हम लोग 5 साल होल्ड करोगे, तो उनके लिए ये तो स्टॉक और भी बढ़िया है। तो यही करना है दोस्तों, लॉन्ग टर्म अगर आप इसको होल्ड करते हो ये स्टॉक आपका पैसा बना के देने वाले है। शॉर्ट टर्म की बात करें तो डेफिनेटली आप लोगों को पैनिक ये क्रिएट करेगा, इसका मतलब ये नहीं कि आप इसमें से एग्जिट हो जाओ। बट वापस वीडियो को क्लोज करते वक्त डिस्क्लेमर देना चाहूँगा दोस्तों, ये सारी चीज़ें मैंने education purpose से बोली है। सो कोई भी स्टॉक में एंटर करने है तो आप लोगों ने अपनी स्टडी करनी चाहिए, research करनी चाहिए, क्योंकि ये आपकी जिम्मेदारी बनती है। एंड उसके बाद ही आप लोगों ने डिसीजन लेना चाहिए कि आप लोगों ने एंटर करना चाहिए या नहीं। सो फिलहाल वीडियो को यहीं पे रखना चाहूँगा। I hope आशा करता हूँ दोस्तों आपका आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in our next video. तब तक के लिए बाय बाय।